इस्राइल और हमास के बीच जंग की शुरुआत 7 अक्टूबर से हुई थी जिसके बाद से करीब 9 महिने से ये जंग अब भी जारी है इस्राइल ने इस जंग को अब और भैंकर बना दिया है इस्राइली बलो ने हमास चीफ इस्माइल हानिया को मार गिराया स्माइल हानिया की मौत से मिडिलीस्ट की जंग अब और भड़क सकती है मिडिलीस्ट में जंग कभी भड़क सकती है इस बात का दावा न्यूयोक टाइम्स की एक रिपोर्ट में किया गया है न्यूयोक टाइम्स ने इरानी अधिकारियों के हवाले से दावा किया है कि इरान के सुप्रिम लीडर आयातुल्ला खामिने ने जंग का एलान कर दिया है आयातुल्ला खामिने ने स्माइल हानिया की मौत का बदला लेने के लिए इरान को इसराइल पर सीधा हमला करने का आदेश दिया है खामने ने इरान की सर्वोच राष्ट्रे सुरक्षा परिशत किये का बाद बैठक में हमले का आदेश दिया खामने इन सेन कमांडरों को खुपुद की युजना बनाने का भी आदेश दिया है इरान ने हानिया की हत्या का आरोप इस्राइल पर लगाया है इस्राइल ने इस्माइल हानिया की हत्या पर अब तक कुछ भी नहीं कहा है रिपोर्ट के मुताबिक मुसाद और सी आईये ने हानिया की लोकेशन दी सही लोकेशन मिलने के बाद मिसाइल से हमला किया गया स्माइल हानिया की हत्या एक महफूज इलाके में हुई है इसलिए सवाल उठ रहे है इसराइल के प्रधान मंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने दुस्मन देशों को पहले ही वार्निंग ले दिया नेतन्याहू ने कहा कि उनके देश पर किसी भी मोच्चे पर कोई भी हमला हुआ तो भारी कीमत चुकानी होगी बिंजमिन नितिन्याहू ने हानिया की हत्या के बाद ये पहला बेह जारी किया है